Hey guys, welcome back to another episode of Hindi auto news. Basically इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस वीक के सारे इंपॉर्टेंट ऑटोमोबाइल अपडेट्स के बारे में, जिसमें launched car, upcoming car, upcoming car spy shot and और भी न्यूज शामिल है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड फर्स्ट अपडेट है किया मोटर्स की तरफ से। किया मोटर्स ने seltos facelift को लॉन्च कर दिया है। ये पांच वेरिएंट में अवेलेबल है एंड इसकी प्राइसिंग स्टार्ट होती है बेस मॉडल के लिए ten point nine zero lakh rupees से, जो कि टॉप मॉडल ट्वेंटी लाख रुपीज तक जाती है। इस गाड़ी में आपको लुक्स तो अच्छे मिलते ही है, बट इससे भी ज्यादा अच्छा मिलता है इसमें इंजन ऑप्शन, क्योंकि तीन इंजन ऑफर किया गया है। First 1.5 litre MPI petrol engine, second 1.5 litre TGDI petrol engine and third 1.5 litre CRDI diesel engine. Next update है एमजी मोटर्स की तरफ से। रिसेंटली एमजी मोटर्स ने कोमेट ईवी को लॉन्च करा था। ये एंट्री लेवल इलेक्ट्रिक कार थी और लोगों को भी ठीक ठाक पसंद आ रही है। तो अब एमजी इंडिया में एक और इलेक्ट्रिक कार लॉन्च करने वाली है और इस बार वो माइक्रो एसयूवी जैसा कुछ होने वाला है। इसके स्पेक्स की बात करें तो इसमें आपको 28.1 किलोवाट पर आवर का बैटरी पैक ऑफर किया जाएगा, जो कि अराउंड 300 किलोमीटर का सिंगल चार्ज रेंज क्लेम करेगी। एंड इसमें लगा इलेक्ट्रिक मोटर 68 पीएस की maximum power and 140 NM maximum torque generate करेगी और इस गाड़ी का टॉप स्पीड होने वाला है 100 kmpl per hour. Next update है टाटा मोटर्स की तरफ से। टाटा मोटर्स ने altroz के दो नए वेरिएंट को लॉन्च किया है, XM and XMS। Pricing है six point nine zero lakh rupees and seven point three five lakh rupees. ये दोनों variant 1.2 litre petrol engine के साथ आती है विथ मैनुअल ट्रांसमिशन। और अच्छी बात यह है कि XMS में आपको सनरूफ मिल जाता है, जो कि इंडिया की मोस्ट अफोर्डेबल सनरूफ कार है। नेक्स्ट अपडेट है सिट्रॉन मोटर्स की तरफ से। सिट्रॉन अब इंडिया में अपनी फोर्थ कार लॉन्च करने के प्रिपरेशन में लगी हुई है, जिसका नाम हो सकता है सी थ्री एक्स। ये गाड़ी सीएमपी मॉड्यूलर प्लेटफॉर्म पे बेस्ड रहेगी, जिसपे already C three and C three Aircross based है। इनफैक्ट इंजन भी वही मिलेगा जो ऑलरेडी उन दोनों गाड़ियों में ऑफर किया गया है। 1.2 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन जो कि 110 पीएस की मैक्सिमम पावर डिलीवर करती है एंड 190 एनएम की टॉर्क। नेक्स्ट अपडेट है Mahindra Scorpio and Toyota Hilux का इंडियन आर्मी से रिलेटेड। पहले महिंद्रा स्कॉर्पियो के बारे में बात कर लेते हैं। जनवरी 2023 में इंडियन आर्मी ने स्कॉर्पियो के 1470 यूनिट्स की डिलीवरी ली थी और अब वापस से महिंद्रा को इंडियन आर्मी की तरफ से स्कॉर्पियो के 1850 यूनिट्स का ऑर्डर मिला है। ये डीजल इंजन यूनिट है जिसमें 2.2 लीटर डीजल इंजन ऑफर किया जाता है। 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ये गाड़ी को मैक्सिमम 140 पीएस पावर डिलीवर करती है। चलिए अब देख लेते हैं टोयोटा हाइलक्स से रिलेटेड क्या है। इंडियन आर्मी ने टोयोटा हाइलक्स के फर्स्ट बैच की डिलीवरी रिसीव कर ली है। अब कितने यूनिट्स के ऑर्डर दिए गए थे वो तो अभी रिवील नहीं किया गया है, बट अगर इंजन ऑप्शन की बात करें तो Toyota Hilux 2.8 litre turbo diesel engine के साथ आती है। 204 पीएस की मैक्सिमम पावर डिलीवर करती है एंड मैनुअल ट्रांसमिशन में 420 एनएम की टॉर्क एंड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में 500 एनएम की मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करती है।
नेक्स्ट अपडेट है मारुति सुजुकी के तरफ से। 2023 ऑटो एक्सपो में मारुति सुजुकी ने EVX कॉन्सेप्ट को दिखाया था। मारुति की तरफ से ये फर्स्ट इलेक्ट्रिक कार होने वाली है जिसकी स्टार्टिंग प्राइस अराउंड 20 लाख रुपीस के आसपास हो सकती है। इसमें मारुति आपको ऑफर करेगी 60 किलोवाट पर आवर का बैटरी पैक जो कि अराउंड 500 किलोमीटर्स का सिंगल चार्ज रेंज क्लेम करेगी और लॉन्च के बाद ये राइवल करेगी Mahindra XUV 400, MG ZS EV और upcoming Mahindra BE zero five से एंड क्रेटा EV से। नेक्स्ट अपडेट है महिंद्रा मोटर से रिलेटेड। XUV 500 को तो आप जानते ही हो, सेवन सीटर प्रीमियम SUV। फिर महिंद्रा ने इसे रिप्लेस कर दिया XUV 700 से और अब वापस से महिंद्रा XUV 500 दिखने वाली है इंडिया में, बट इस बार ये अलग सेगमेंट एंड अलग कैटेगरी में आएगी। कहने का मतलब न्यू XUV 500 कूप SUV होने वाली है और रिसेंटली इस गाड़ी की रोड टेस्टिंग भी स्टार्ट कर दी गई है जो कि आप इस इमेज में देख सकते हैं। इस गाड़ी में आपको 1.5 litre turbo petrol and 1.5 litre diesel engine offer किया जाएगा और ये टाटा कर्व के साथ ही लॉन्च होने वाली है, मतलब मिड 2024 के बाद। नेक्स्ट अपडेट है लैंड रोवर के तरफ से। कंपनी ने रेंज रोवर वेलार की बुकिंग्स ओपन कर दी है और इसकी डिलीवरी स्टार्ट की जाएगी सितंबर 2023 से। इसकी डिजाइन में थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं जैसे कि लाइट सेटअप एंड बम्पर, और दिख बहुत मस्त रही है। दो इंजन ऑफर किए गए हैं। First two litre petrol engine जो कि 250 पीएस की मैक्सिमम पावर डिलीवर करती है एंड 365 एनएम की मैक्सिमम टॉर्क। इस इंजन के साथ गाड़ी का टॉप स्पीड है 217 kmpl पर आवर और 0 टू 100 ये 7.5 सेकंड में कर लेती है। दूसरा इंजन है 2 litre diesel engine with mild hybrid technology. Total ये 204 पीएस की मैक्सिमम पावर डिलीवर करती है और 430 एनएम की टॉर्क। इस इंजन के साथ गाड़ी का टॉप स्पीड है 210 किलोमीटर और 0 टू 100 8.3 सेकंड में कर लेती है और प्राइसिंग अराउंड 95 लाख रुपीस के आसपास होने वाली है लॉन्च के बाद। तो ये रहे इस वीक के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर लिखें और अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.